तो ओके, आज इस वीडियो में मैं स्पेशली डिस्कस करूंगा Acidity एंड Basicity के ऊपर, ठीक है। तो कान में एयरफोन डाल दो, डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए, क्लियर बात है, ठीक है। अगर डिस्ट्रैक्शन होगा तो कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे। चलो तो फिर Acidity और Basicity, तो ओके, Acidity Basicity कंसेप्ट को आ, आ, समझाने से पहले मैं कुछ चीज़ें बता दूं कि अगर आपको Acidity Basicity के बारे में बस कुछ भी पता नहीं है, बस Acidity और Basicity आपने नाम सुना, तो आपको ये पूरे जो वीडियोस होंगे, ठीक है, ठीक है, मैं दो वीडियोस बनाऊंगा। ये वीडियो में, इस पर्टिकुलर वीडियो में बेसिक बताऊंगा Acidity Basicity है क्या, और Acidity को स्पेशली एग्जांपल्स दूंगा Acidity का, और नेक्स्ट वीडियो में Basicity पूरा डिस्कस करूंगा। और जो question specially IIT JAM NET GATE में आते रहते हैं, जो कॉन्सेप्ट चाहिए उससे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, वो क्वेश्चन कॉन्सेप्ट भी समझा दूंगा along with different examples, different different examples. Okay, मान लो बहुत सारे, मतलब ट्वेंटी थर्टी एग्जाम्पल्स टोटल होंगे, तो मैं आपको उतना ही एग्जाम्पल्स करवाऊंगा, आई विल ट्राई, ओके, ताकि हर एक कंसेप्ट, हर एक तरीका आप यूज़ कर पाओ एग्जाम में, राइट। तो चलो टाइम वेस्ट ना करके स्टार्ट करते हैं और Acidity और Basicity को समझते हैं। तो देखो, Acidity और Basicity को दो तरीके से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। स्पेशली बहुत तरीका है, बट इसको डिफाइन हम दो तरीके से करेंगे, ठीक है, क्योंकि Organic Chemistry में बस हमें दो तरीका ही चाहिए इसको एक्सप्लेन करने में। फर्स्ट जो तरीका होगा वो होगा Bronsted Lowry concept. Bronsted Lowry concept से हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। सेकंड जो तरीका होगा, सेकंड जो डिफिनेशन का तरीका होगा हमारा, वो होगा Lewis acid base concept. Okay, तो Lewis acid base, acid base concept और ब्रॉन्स्टेड लाउरी कॉन्सेप्ट, ये दोनों हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो ये दो तरीका क्या है पता है, एसिड और बेसिक, Basicity, Acidity और Basicity, इस इन दोनों को डिफाइन करना, ठीक है। तो अगर आपको डिफिनीशन भी पता नहीं है तो भी आपको पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा कि Acidity क्या होती है और Basicity क्या होती है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं कि according to Bronsted Lowry concept acid क्या होती है और बेस क्या होती है। फिर लुईस एसिड बेस में जाएंगे। तो जो एसिड होती है according to Bronsted Lowry concept, वो होती है सिस्टम जो क्या करता है, रिलीजेस H प्लस, ठीक है। H प्लस को हम क्या बोलते हैं, प्रोटॉन। ओके, तो सिस्टम जो H प्लस को रिलीज करता है, छोड़ता है, उसको हम एसिड बोलते हैं। और बेस किसको बोलते हैं, सिस्टम अगर H प्लस को एक्सेप्ट करता है, एक्सेप्ट्स H प्लस और प्रोटॉन, ठीक है। कोई भी सिस्टम ले लो, अगर वो H प्लस को रिलीज करेगा तो उसको एसिड बोलेंगे, अगर कोई भी सिस्टम वो H प्लस को एक्सेप्ट करेगा तो क्या बोलेंगे, बेस बोलेंगे। ओके, तो चलो एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं। तो मान लो मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, आपको पता है, पता है इस तरीके का एग्जाम्पल HCl, तो आपको ऑलरेडी पता है कि HCl मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो इसको हम एसिड ऑलरेडी बोल रहे हैं, तो समझने में आसानी होगी, कोरिलेट करने में आसानी होगी।
तो जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, इस हाइड्रोक्लोरिक एसिड में हम इसको एसिड क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये पर्टिकुलर सिस्टम को क्या करना चाहिए, एच प्लस को छोड़ना चाहिए, ओके, प्रोटॉन को छोड़ना चाहिए। तो किस तरीके से छोड़ेगा, देखो सिंपल लॉजिक से। ये जो एच सी एल है इसमें जो एच और सी एल में किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है देन हाइड्रोजन। तो ये जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन पेयर रहेगा उसका शिफ्ट किस तरफ होगा, क्लोरीन की तरफ। अगर क्लोरीन की तरफ हुआ बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन का शिफ्ट, मतलब क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहा है बहुत ज़्यादा, तो ये जो बॉन्ड होगा वो बहुत वीक हो जाएगा। जब बॉन्ड वीक हो जाएगा तो सिस्टम में इजी ईजिली सिस्टम से इस हाइड्रोजन निकल जाएगा। किस तरीके से, ऐसे ये इलेक्ट्रॉन पूरा खा जाएगा क्लोरीन अकेला, तो ये H प्लस सिस्टम से H हाइड्रोजन H प्लस होके निकलेगा। तो किस तरीके से देखो, ये पूरा इलेक्ट्रॉन खा गया क्लोरीन, ठीक है, जो दो इलेक्ट्रॉन था बॉन्ड बॉन्ड के जो ये दो इलेक्ट्रॉन था, तो अब जब पूरा खा जाएगा देन क्या बनेगा, एक बनेगा H प्लस, ठीक है, जो सिस्टम से निकल जाएगा, ठीक है, और दूसरा क्या बनेगा C L minus. Okay, as H plus system से निकल जाएगा और ये सिस्टम में ही रहेगा। ओके, तो हमें ये सिस्टम से क्या मिल रहा है, ये सिस्टम क्या कर रहा है, सिस्टम मतलब यहाँ पे H C L, H C L क्या कर रहा है, एच प्लस छोड़ रहा है। तो एच सी एल को जो मेन सिस्टम मदर सिस्टम होंगे, जो जो पेरेंट सिस्टम होंगे, उसको हम क्या बोलेंगे, जो सिस्टम एच प्लस छोड़ रहा है, ये सिस्टम से ही तो एच प्लस जा रहा है, जाके ये दोनों अलग अलग चीज़ें फॉर्म हो रही है। तो जब ये सिस्टम एच प्लस को छोड़ेगा, ओके, तब हम इस सिस्टम को पर्टिकुलरली क्या बोल सकते हैं, एसिड। ओके, समझ गए ना। अब बेस का एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लो मैंने एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ H N H three ammonia, तो नाइट्रोजन के ऊपर क्या है, एक लोन पेयर है। तो इसको अगर, अगर हम मैं तोड़ के लिखूँ, इसको मैं अगर तोड़ के लिखूँ तो क्या बनेगा, एन इस तरीके से लिख सकता हूँ मैं। ओके, तो जब इस तरीके से लिखूंगा, इस तरीके का लोन पेयर है, तो अगर हम रिएक्शन करवाएंगे, रिएक्शन में क्या करना, हम बेस का डेफिनेशन दे रहे हैं। ऑलरेडी हमें पता है कि अमोनिया जो नाइट्रोजन अमोनिया होती है बेसिक होती है, ठीक है। तो अगर ये बेसिक होगा, अगर सच में ये बेसिक ही होगा, तो ये इसको क्या करना चाहिए, एच प्लस को एक्सेप्ट करना चाहिए। ओके, तो वो किस तरीके से करेगा, चलो देख लेते हैं। तो अगर हम सिस्टम में एच प्लस ऐड करेंगे तो ये जो लोन पेयर होंगे ना, ये डायरेक्टली एच प्लस को खाएगा और खा के क्या बनेगा, एन एच क्या था, थ्री था, एक एच और आ गया तो नाइट्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया। अब एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया, मैंने बोला दो इलेक्ट्रॉन कम हो गया, नहीं बोला मैंने, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन था, मैंने बोला एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया इसलिए एक पॉजिटिव चार्ज, मैंने समझा था फॉर्मल चार्ज में, ठीक है। जितना कम होगा उतना ही पॉजिटिव चार्ज, जितना ज़्यादा होगा उतना ही नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो कितना कम कितना ज़्यादा, तो चलो तोड़ के देख लेते हैं एक और बार, तो फिर ईजिली समझ पाओगे आप। नाइट्रोजन का ये तीन बॉन्ड ऑलरेडी पहले अवेलेबल था यहाँ पे, अब चौथा बॉन्ड फॉर्म हो गया यहाँ पे। तो अब देखो इस चौथे बॉन्ड में नाइट्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन पहले था, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन था, उसमें से तो एक इलेक्ट्रॉन अभी भी नाइट्रोजन इस बॉन्डेड बॉन्ड के फॉर्म में एक इलेक्ट्रॉन अभी भी नाइट्रोजन के पास है यहाँ पे, दूसरे इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के पास गया, मतलब नाइट्रोजन से कितने इलेक्ट्रॉन्स गए हैं हाइड्रोजन के पास, एक ही इलेक्ट्रॉन, तो एक इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन से चला गया तो नाइट्रोजन के ऊपर क्या बनेगा, पॉजिटिव।
ओके, और हाइड्रोजन के पास तो ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज था, हाइड्रोजन के ऊपर तो ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज था, तो हाइड्रोजन क्यों नेगेटिव फॉर्म करेगा? नहीं ना, उस पॉजिटिव को फुलफिल करेगा एक इलेक्ट्रॉन, मतलब एक इलेक्ट्रॉन की कमी थी वो नाइट्रोजन ने फुलफिल करके खुद के ऊपर पॉजिटिव ले लिया, तो हाइड्रोजन के ऊपर तो ये पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रल हो गया उस एक इलेक्ट्रॉन से, तो ये एक इलेक्ट्रॉन अब हाइड्रोजन का है। तो अब एक इलेक्ट्रॉन जब हाइड्रोजन का है तो हाइड्रोजन न्यूट्रल है, तो इस तरीके से फॉर्म होता है चीज़ें, ठीक है। तो हम इसको क्या बोलेंगे, देखो तब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे N H three elect H plus को मतलब प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है, और जब H प्लस और प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा कोई भी सिस्टम, हम क्या बोलेंगे, according to Bronsted Lowry concept, उसको हम बोलेंगे एक बेस, राइट, इसको हम बोलेंगे बेस। ओके, तो हमारा बन गया एसिड, हम एसिड को डिफाइन कर दिए है और बेस को भी डिफाइन कर दिया है। Acid releases H plus, base accept H plus. चलो अब देखो, अब जो एसिड और बेस में एक और चीज़ ऐड करना इंपॉर्टेंट है। जब ये जो H प्लस था ना, ये जो H प्लस था, इसको अगर मैं यहाँ पे ना लिख के कहीं और पे लिखता, फॉर एग्जांपल मैं इसको अगर यहाँ पे ना लिख के यहाँ पे लिखता, ठीक है, इस पर्टिकुलर जगह पे लिखता, यहाँ पे लिखता, तो क्या होता, तो समझने में और आसानी होती। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, माइनस एच प्लस, सिस्टम से H प्लस ना जा रहा है, राइट। तो देखो ईजी होगा समझने के लिए, और मैं इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर देता हूँ। ओके चलो अब देखो, अब हमें क्या करना है, अब हमें एक काम करना है कि ये जो एसिड हमने इसको एसिड बोल दिया, तो जो फॉर्म है उसको हम क्या बोलेंगे, इट इज़ इंपॉर्टेंट, उसको हम एसिड थोड़ी बोलेंगे। तो देखो एसिड और बेस हमेशा याद रखना, एसिड और बेस ये ऑपोजिट होता है। अगर एसिड से कुछ निकलेगा तो बनेगा बेस, बेस अगर कुछ करेगा तो बनेगा एसिड, कुछ भी करेगा तो। एसिड और बेस पूरा ऑपोजिट है, जैसे कि दो, एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज, दोनों को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, वैसे ही एसिड और बेस को ऐसे ले सकते हो, acid positive charge, base negative charge. Okay, acid को पॉजिटिव ही लो, बेस को नेगेटिव ही लो, क्योंकि बेस इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होता है, एसिड के इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, ठीक है। तो एसिड और बेस में ये दोनों ऑपोजिट होता है, मतलब एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है, मतलब जब ये रिएक्शन कुछ भी होगा तो एसिड और बेस में, बेस में ही रिएक्शन होता है। कोई भी ऑर्गेनिक केमिकल या फिर कुछ भी रिएक्शन जब होगा तब एसिड्स और बेस इनमें ही रिएक्शन होता है। उसका जो मेन कंसेप्ट होता है वो एक एसिड होगा, दूसरा बेस होगा, ठीक है। उसको हम डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग नाम से भी बुला सकते हैं, बट एसिड और बेस में ही रिएक्शन होता है हमेशा। तो जो एसिड पहले था, अब जब जो फॉर्म हुआ उसको हम क्या बोलेंगे, उसको एक एक नाम है, उसको हम तो बेस तो बोलेंगे, क्योंकि बेस क्यों बेस बोलेंगे, थोड़ी देर में आ रहा हूँ, उसको हम बोलेंगे कॉन्जुगेट बेस। देखो कॉन्जुगेट वर्ड का मीनिंग क्या होता है, कॉन्जुगेट मतलब वो जो बेस है वो इसके साथ रिलेटेड है, बस इसका और कुछ नहीं है मीनिंग, ठीक है। अगर कॉन्जुगेट वर्ड हटा भी दोगे, बेस रखोगे तो भी ये करेक्ट है, बट इसको हम समझने के लिए कॉन्जुगेट बेस बोलेंगे। कॉन्जुगेट बेस को मैं एक छोटा सा सी बी लिखता हूँ ताकि फ्यूचर में जब मैं सी बी यूज़ करूँ आप समझ जाओ सी बी, ठीक है। तो एसिड, ये पहले ही एक एसिड था, बन गया क्या अभी कॉन्जुगेट बेस बन गया। या फिर अगर अब मैं इसको इसको घुमा के बोलूँ, मान लो इसको एक एज ए बेस कंसिडर कर रहा हूँ, कॉन्जुगेट को हटा देता हूँ, ठीक है, बेस कंसिडर करो इसको। क्यों कंसिडर करेंगे, क्योंकि मान लो ये सी एल माइनस अगर एच प्लस को खा लिया फिर से, फिर से मान लो इसको भूख लगी है और इसको इसने खा लिया फिर से एच प्लस को, क्या बन जाएगा? C L minus negative charge, H plus positive charge बन के बन जाएगा एच सी एल। मतलब एक सिस्टम जो एच प्लस को खा रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है। कौन एक्सेप्ट करता है? बेस एक्सेप्ट करता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं? बेस। तो अगर हम मान लो इसको कॉन्जुगेट वर्ड हटा के बस बेस बोल रहे हैं इसको, तो इसको ये अगर एच प्लस खा के एच सी एल बनाएगा तब हम इसको क्या बोलेंगे? एसिड थोड़ी बोलेंगे, इसको हम क्या बोलेंगे? कॉन्जुगेट एसिड। समझ समझ रहे हो, राइट? तो कॉन्जुगेट एसिड और कॉन्जुगेट बेस इस तरीके से डिफाइन होता है। जिसके रिस्पेक्ट में हम लेंगे, जो पहले लेंगे उसको नॉर्मल जो फॉर्म होगा उसको उसके आगे कॉन्जुगेट लगा देंगे। अगर हम इसको पहले ले तो ये बन जाएगा कॉन्जुगेट एसिड, अगर इससे इस, इसको पहले ले तो ये बन जाएगा कॉन्जुगेट बेस। तो मीनिंग सेम ही है, कॉन्जुगेट वर्ड का अलग कुछ मीनिंग नहीं है, ठीक है। तो यही होता है कॉन्जुगेट का मीनिंग। तो सिमिलरली यहाँ पे क्या होगा, लगाओ दिमाग, बताओ, पूछो, सोचो थोड़ी देर। तो देखो ये जो बेस है, ये जो ये जो पार्ट है, इसको हम क्या बोलते हैं? बेस। तो बेस से क्या फॉर्म हुआ? बेस एक्सेप्ट कर रहा है एच प्लस, तो फॉर्म क्या होगा? एसिड। क्यों एसिड? देखो ये जो अगर मान लो इसको एसिड ले लो तो ये अगर एच प्लस को छोड़ेगा फिर से तो ये बन जाएगा। तो एच प्लस छोड़ता कौन है? ये छोड़ेगा, मतलब ये छोड़ेगा, रिलीज करेगा, दैट मीन्स वो एसिड ही तो है ये घुमा फिरा के। तो एसिड एच प्लस छोड़ के बन जाएगा बेस। तो इसको हम तब क्या बोलेंगे? कॉन्जुगेट बेस। अगर ये अभी बेस है तो ये होगा अभी कॉन्जुगेट एसिड, और अगर अभी ये एसिड है तो ये क्या बन जाएगा? Conjugate base. Clear? Conjugate word का अलग कुछ मीनिंग नहीं है, बस वो रिलेट करता है पहले वाले पेरेंट सिस्टम को, अपना जो पेरेंट सिस्टम होता है उसको। तो ये हो गया हमारा Acidity और Basicity. मैंने बताया था कि लुईस बेस कॉन्सेप्ट और ब्रॉन्स्टेड लाउरी कॉन्सेप्ट दोनों तो एसिड बेस को ही डिफाइन कर रहा है, तो दोनों क्या अलग अलग है? नो, दोनों इक्विवेलेंट ही है। कि किस तरीके से मैं आपको समझा दूंगा। तो अब अगर हम लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट को ले कंसिडर करें तो उसमें एसिड और बेस डेफिनेशन क्या होगा? तो according to Lewis acid base concept acid क्या होती है और बेस क्या होती है? जो एसिड होती है according to Lewis acid base concept वो क्या करता है? इलेक्ट्रॉन पेयर को इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करता है, याद रखना, ठीक है। और जो बेस होता है वो इलेक्ट्रॉन पेयर को इलेक्ट्रॉन पेयर को रिलीज करता है, मतलब छोड़ता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, इलेक्ट्रॉन पेयर को रिलीज करता है। और किस तरीके से करेगा, दिस इज इंपॉर्टेंट, किस तरीके से करेगा। चलो एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ मैं, ये सेम एग्जाम्पल लूंगा ताकि हम मैं दोनों को इक्विवेलेंट दिखा सकूँ, ठीक है। चलो एच सी एल ले लेता हूँ, एच सी एल, और यहाँ पे क्या हो रहा है एच सी एल में, एच सी एल में चलो आ, आ, ओके, यहाँ पे मैं कुछ और ऐड कर देता हूँ ताकि मैं समझा पाऊँ, ठीक है। चलो यहाँ पे कुछ और ऐड कर देता हूँ, या एच सी एल में मैं वाटर ऐड कर देता हूँ, एच तोड़ के लिखता हूँ, ठीक है, ताकि सम, इसे समझने में आसानी हो। बॉन्ड में क्या कौन सा स्ट्रक्चर है ये बताओ, मैंने बताया था लास्ट वीडियो में सीरीज में, स्ट्रक्चरल फार्मूला या इलेक्ट्रॉनिक फार्मूला है ये, ये दोनों क्या है, ओके, ये क्या है और ये क्या है, तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक फार्मूला है और ये एक स्ट्रक्चरल फार्मूला है। डिफरेंस पता है ना? इलेक्ट्रॉनिक फार्मूला में हमें बॉन्ड के साथ साथ लोन पेयर को भी कंसिडर करना पड़ता, और स्ट्रक्चरल फार्मूला में जो क्लोरीन के ऊपर एक दो तीन चार पाँच छः इलेक्ट्रॉन है उसको मैंने कंसिडर नहीं किया। तो ये एक हो गया स्ट्रक्चरल फार्मूला और ये हो गया इलेक्ट्रॉनिक फार्मूला। याद करना और पहले वाले वीडियो अच्छे से देखना ताकि इजीली समझ में आ जाए। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अब देखो ये जो लोन पेयर है ऑक्सीजन के ऊपर, ये लोन पेयर और ये जो एच सी एल, हमें पता है ये बेस है, सॉरी हमें पता है ये एसिड है। तो अगर एसिड है तो हमें क्या according to Bronsted Lowry concept क्या करना चाहिए, एच प्लस छोड़ना चाहिए। तो ये एच प्लस छोड़ेगा और इसको लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग इसको क्या करना चाहिए, इसको इलेक्ट्रॉन पेयर के एक्सेप्ट करना चाहिए, राइट। तो पहले मैं इसको देता हूँ समझ समझा के। देखो जो ऑक्सीजन होंगे वाटर के ऑक्सीजन, वो इस ऑक्सीजन क्या करेगा, डायरेक्टली एच प्लस को खाएगा। और हमें ऑलरेडी पता है जो एच सी एल होती है वहाँ पे क्लोरीन मोर इलेक्ट्रॉन है, मतलब ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन को खींचना चाहेगा क्लोरीन, तो ये बॉन्ड वीक हो गया। सेम तरीके से जैसे पहले हुआ था उसी तरीके से ये क्लोरीन के ऊपर आ जाएगा चार्ज। अगर ये आ गया इसके ऊपर चार्ज तो क्या होगा, फॉर्म हमें मिल जाएंगे एच ओ तीन एच आ जाएगा यहाँ पे। ऑक्सीजन के ऊपर कितने, एक लोन पेयर और एक पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन का जो दो लोन पेयर था, यहाँ पे दो लोन पेयर था, ये दोनों में से एक तो ऑक्सीजन पास अभी भी है, दूसरा हाइड्रोजन के पास आ गया ये वाला, राइट। तो एक इलेक्ट्रॉन की कमी मतलब एक पॉजिटिव, और हाइड्रोजन तो पहले ही, ये तो यहाँ से तो एच प्लस ही निकला, तो उस एच प्लस को एक इलेक्ट्रॉन न्यूट्रल कर रहा है, मतलब कोई चार्ज नहीं है इसके ऊपर। तो एक चीज़ ये फॉर्म होगा, दूसरी चीज़ क्या फॉर्म होगा, दूसरी चीज़ जो फॉर्म होगा वो होगा वो होगा हमें सी एल माइनस। अब देखो, अब लॉजिक लगाओ, देखो ये एसिड हमें पता है ऑलरेडी, तो अगर ये एसिड है, मैंने क्या बोला था, एसिड और बेस में रिएक्शन होता है हमेशा, एसिड और बेस में ही होता है, एसिड एसिड रिएक्ट नहीं करता, बेस बेस रिएक्ट नहीं करता। तो अगर ये एसिड है तो ये हमारा बेस है, राइट। और अगर ये एसिड है तो इससे जो फॉर्म होगा उसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्जुगेट बेस, एसिड से कॉन्जुगेट बेस। और अगर ये बेस है तो इससे क्या फॉर्म होगा, कॉन्जुगेट एसिड। ओके, समझ गए ना। तो ये एसिड बेस कॉन्जुगेट का तो फंडा पूरा क्लियर हो गया। अब हमें क्या क्लियर करना है कि लुईस कॉन्सेप्ट किस तरीके से अप्लाई हो रहा है। देखो हमें पता है यहाँ पे ब्रॉन्स्टेड लाउरी कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहा है क्योंकि एच प्लस जा रहा है सिस्टम से और ये सिस्टम एच प्लस को खा रहा है, तो ये एक्सेप्ट कर रहा है मतलब ये एसिड है, सॉरी ये बेस है, एक्सेप्ट कर रहा है मतलब ये बेस है, और ये रिलीज कर रहा है मतलब ये एसिड है। जो हमें जो पता है उस, उसके अकॉर्डिंग ये मिल रहा है, हमारा कॉन्सेप्ट के साथ ये मैच हो रहा है। लेकिन लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट को क्या किस तरीके से अप्लाई करना है, तो इसमें क्या होता है, एसिड इलेक्ट्रॉन पेयर के एक्सेप्ट करता है और बेस रिलीज करता है। तो ये बेस कौन है, यहाँ पे ये बन गया ना, ये बन गया बेस, ये हमारा एसिड है, और एसिड बेस में रिएक्शन होता है हमेशा। तो जो बेस का दो इलेक्ट्रॉन पे पेयर है, ये जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर क्या कर रहा है, यूज़ कर रहा है ना बेस। और यूज़ करते वक्त क्या हो रहा है, ये थोड़ा सा शेयर भी तो कर रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर रिलीज कर रहा है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पेयर से एक बॉन्ड बन गया यहाँ पे, मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर को रिलीज तो किया ना एटलीस्ट।
इसीलिए ये बेस है, हो गया ना। लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग बेस का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। तो इसीलिए ये बेस है क्योंकि ये लोन पेयर यूज करके एक बॉन्ड फॉर्म कर रहा है, ओके, क्योंकि लोन पेयर को यूज कर रहा है, रिलीज कर रहा है लोन पेयर को। सिमिलरली अगर हम इस, इसको एसिड समझे तो क्या होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट करना है, राइट। तो जो ए इस सिस्टम, ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम क्या कर रहा है, एच प्लस जब छोड़ रहा है तब एसिड बन गया according to Bronsted Lowry concept. At the same time जब एच प्लस को छोड़ेगा, ये जो लोन पेयर होंगे, बॉन्ड पेयर होंगे, ये इलेक्ट्रॉन कौन एक्सेप्ट करेगा, क्लोरीन। मतलब इनडायरेक्टली ये तो बॉन्ड पेयर भी, लोन पेयर भी, इलेक्ट्रॉन पेयर भी एक्सेप्ट कर रहा है। तो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट कौन करता है, acid, according to Lewis acid base concept. तो इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट कर रहा है एसिड, तो हो गया ना। तो देखो एक ही, एक ही एग्जाम्पल देके हम दो चीज़ों को समझा सकते हैं, है ना। तो इस तरीके से काम करता है एसिड बेस कॉन्सेप्ट। चलो Lewis Lewis acid base theory का एक और एग्जांपल मैं दे देता हूँ आपको।
लेकिन यहाँ पे याद रखना, जो मैंने लुईस एसिड बेस का फर्स्ट एग्जांपल दिया H C L H two O से सी एल माइनस और एच सी ओ प्लस का, ये लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। एग्जैक्ट जो लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट है वो मैं आप एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो याद रखना ये बस मैंने इसलिए ये एग्जाम्पल दिया ताकि मैं ब्रॉन्स्टेड लाउरी कॉन्सेप्ट और लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट को इक्विवेलेंट दिखा सकूँ, ठीक है। वो एक्चुअली में लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट नहीं है, बस इक्विवेलेंट दिखाने के लिए मैंने ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल लिया है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, तो चलो एग्जाम्पल ले लेता हूँ। तो मैं ले लेता हूँ एल एल्यूमिनियम, ये बहुत फेमस एग्जाम्पल है इसलिए मैं ले रहा हूँ A L C L three, और दूसरा लूँगा मैं एमोनिया एन एच थ्री, ठीक है। तो एमोनिया क्या है, एक बेस है, हमें पता है एमोनिया एक बेस है। तो इसको एग्जैक्ट नाम हम क्या बोलेंगे, लुईस बेस है, ओके। और ये जो एसिड होगा इसको हम बोलेंगे लुईस एसिड। क्यों, देखो इसका लोन पेयर है, इसके पास लोन पेयर है, तो इस लोन पेयर से क्या करेगा, इस इसको खाएगा। क्यों, देखो एल्यूमिनियम के पास हर कोई चाहता है अपना ऑक्टेट फुलफिल हो। एल्यूमिनियम का क्या फुलफिल है, one two three four five six, और इसके ऊपर कोई लोन पेयर भी नहीं है, तो one two three four five six, six electron है इसके पास। ऑक्टेट फुलफिल करने के लिए इसको एक और बॉन्ड फॉर्म करना पड़ेगा ताकि ये सेवन एट हो जाए, ओके। तो क्या करेगा इसको, ये बॉन्ड फॉर्म करने के लिए पूरी तरीके से ये जो लोन पेयर होगा इससे अटैक करेगा। और ये बेस है, बेस क्या करता है, फिर से मैं बता रहा हूँ, बेस क्या करता है, हमेशा बेस इलेक्ट्रॉन पेयर रिलीज करता है। देखो इलेक्ट्रॉन पेयर फिर से रिलीज कर दिया, ओके। यहाँ पे एच प्लस नहीं है लेकिन, तो लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट से हम एच प्लस, जिस सिस्टम में एच प्लस नहीं है उस सिस्टम को भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। ब्रॉन्स्टेड लाउरी कॉन्सेप्ट का ये एक और एक डिसएडवांटेज है, उसमें जो सिस्टम है एच प्लस एक्सेप्ट या एच प्लस रिलीज होगा उसी को हम एसिड बेस कॉन्सेप्ट से इस पर्टिकुलर थ्योरी से एक्सप्लेन कर सकते हैं एज एसिड्स और बेसिस।
But Lewis acid base concept में हम किसी भी सिस्टम को एक्सप्लेन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे एच प्लस का फंडा नहीं रहता, वहाँ पे लोन पेयर का रहता है, और लोन पेयर तो हमेशा हर कोई हर सिस्टम में रहता है, ठीक है। तो अगर ये बेस है तो ये अगर, ये अगर इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करेगा, ये तो एक्सेप्ट कर रहा है ना एल्यूमिनियम ऑक्टेट फुलफिल करने के लिए, तो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट कौन करता है, एसिड करता है, मतलब ये एक लुईस एसिड है, हो गया ना लुईस एसिड ये वाला। और लुईस बेस क्यों है ये, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पेयर ये रिलीज कर रहा है, छोड़ रहा है। तो बनेगा क्या छोड़ने के बाद, क्या बनेगा देखो, चलो बना लेते हैं क्या बनेगा। ए एल एक दो तीन, इसके ऊपर माइनस आ जाएगा क्योंकि तीन हाथ, तीन हाथ था, एक और इलेक्ट्रॉन, एक बॉन्ड फॉर्म हो गया यहाँ पे, तो मतलब एक इलेक्-, एक बॉन्ड मिल गया, एक इलेक्ट्रॉन मिला, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन के लिए एक माइनस, और अमोनिया एन एच थ्री जिसको, जिसको हम बोल सकते हैं, चलो एक पॉजिटिव चार्ज फॉर्म हो गया, क्योंकि इसका जो दो इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे, ये दूसरे इलेक्ट्रॉन यूज हो गया, मतलब एक इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई इसके ऊपर, तो इसलिए इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज, तो यहाँ पे सी एल तीन सी एल होंगे, ठीक है। तो इसको इस तरीके से समझा सकते हो। इसको समझाने का एक और तरीका है, चलो मैं दिखा देता हूँ। ये जो सिस्टम है ना, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और नेक्स्ट पेज में जाके समझा देता हूँ। चलो कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी कॉपी यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। आ गया हमारा ये सिस्टम। ओके, अब इस सिस्टम में क्या करना है हमें, चलो देखो, अब हमें पता है ये, ये जो सिस्टम को मैंने, इस सिस्टम को मैंने लिखा इस तरीके से, इसको हम एक और तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सेप्ट कौन कर रहा है, एल्यूमिनियम एक्सेप्ट कर रहा है, इस सिस्टम एक्सेप्ट कर रहा है, ये डोनेट कर रहा है, ठीक है। तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि एल्यूमिनियम तीन सी एल था और ये एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है, एक्सेप्ट कर रहा है, और दे कौन रहा है, ये लोन पेयर एन एच थ्री, है ना। तो जो जब इसको बोलते क्या, ये जो यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने क्या किया, कोवैलेंट बॉन्ड यूज़ किया, यहाँ पे मैंने कोऑर्डिनेट बॉन्ड यूज़ किया, ठीक है। तो मैंने कोऑर्डिनेट वैलेंसी और कोवैलेंसी में समझा दिया था ये सारी चीज़ें। तो ये कोवैलेंसी है, कोऑर्डिनेट वैलेंसी है, ठीक है। तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड जब हम यूज़ करेंगे, इसको हम इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अमोनिया दो इलेक्ट्रॉन देके एक बॉन्ड फॉर्म कर रहा है और ये बॉन्ड में जो दो इलेक्ट्रॉन है वो दोनों ऑक्टेट, अपना ऑक्टेट फुलफिल करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, राइट। तो ये जो सिस्टम्स होंगे, ये जो सिस्टम होंगे, यहाँ पे जो इस बॉन्ड के थ्रू, इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू सिस्टम बन रहा है, एक नया सिस्टम, इसको हम बोलते हैं कि एडक्ट, याद रखना, इसको हम बोलते हैं एडक्ट। एडक्ट मतलब ये जो दो एडिशन हो रहा है ना दो सिस्टम का, ये सिस्टम और ये सिस्टम एडिशन होकर इस तरीके का सिस्टम बन रहा है, जिसको हम इस तरीके से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसलिए इसको हम बोलेंगे एडक्ट। ओके, तो ये एक एडक्ट है, याद रखना। ये जो जब कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म होगा इस तरीके से, तब वो बन जाएगा, जो प्रोडक्ट बनेगा उसको हम बोलेंगे एडक्ट। जो इस तरीके से या फिर इस तरीके से हम समझा सकते हैं या फिर लिख सकते हैं, राइट।
तो हमारा हो गया लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट और Bronsted Lowry acid base concept. तो बेसिक जो कॉन्सेप्ट था, ओके, वो तो समझ में आ गया। तो अब अगर मैं सेम यहाँ पे सेम चीज़ अप्लाई करूँ, सेम चीज़ अप्लाई करूँ मतलब क्या, मान लो जो पहले सिस्टम था उस सिस्टम में क्या किया था मैंने, कॉन्जुगेट एसिड बेस, एसिड क्या होती है, कॉन्जुगेट बेस क्या होती है, बेस क्या होती है, कॉन्जुगेट एसिड क्या होती है, या फिर उल्टा जो भी है मैंने समझा दिया था। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई, अप्लाई होती है, ठीक है। लेकिन स्पेशली हम ब्रॉन्स्टेड लाउरी कॉन्सेप्ट में एसिड और कॉन्जुगेट बेस का कॉन्सेप्ट लेके आएंगे, ठीक है। या फिर आप यहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हो। अगर मान लो ये मान लो लुईस एसिड है, ठीक है, तो इसको अगर हम एसिड बोलेंगे, लुईस को छोड़ के एसिड बोलेंगे, तो इससे क्या बन रहा है, A L C L three से क्या बन रहा है, A L C L three plus, ठीक है। तो इस पार्ट को स्पेशली देखो क्या हो रहा है, नेगेटिव चार्ज आ गया, तो लुईस इसको हम कॉन्जुगेट बेस भी बोल सकते हैं, बट ये उतना फेमस नहीं है जितना ब्रॉन्स्टेड लाउरी कॉन्सेप्ट में कॉन्जुगेट एसिड और कॉन्जुगेट बेस वर्ड फेमस है, ओके। तो कॉन्जुगेट वर्ड का मीनिंग होता है बस पेरेंट, बाकी सेम चीज़ है, ठीक है। कॉन्जुगेट बेस को हम क्या बोलेंगे, सी बी, और कॉन्जुगेट एसिड को हम क्या बोलेंगे, सी ए, ओके। तो सी बी और सी ए को शॉर्टकट में याद रखो, बाद में बहुत काम पे आएंगे ये सारी चीज़ें। तो acid base I hope clear हो गया होगा आपको आपका कि एसिड और बेस क्या होती है, ठीक है। तो चलो अब Lewis base acid base concept का, जो लुईस एसिड बेस कॉन्सेप्ट है उसको हम थोड़ा सा और डीप में जानते हैं और थोड़ा और Organic Chemistry में जाते हैं। अगर मैं कार्बोकैटायन लूँ, आपको पता है कार्बोकैटायन मतलब कोई भी सिस्ट कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, कार्बोकैटायन और कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज मतलब कार्बोएनायन होता है, ये तो आपको ऑलरेडी पता है, इसमें नहीं जा रहा हूँ मैं। कार्बोकैटायन और कार्बो कार्बोएनायन में अगले चैप्टर्स में जब Organic Chemistry का डिस्कस करूँगा तब आऊँगा उसमें, ठीक है। तो कार्बोकैटायन और कार्बोएनायन में एनायंस में क्या होती है, देखो स्पेशली जो कार्बोकैटायन होती है, तो मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ सी, ठीक है, यहाँ पे इसको मान लो एक कार्बोकैटायन, ओके, और एक सी एक कार्बोएनायन, ओके। तो मान लो यहाँ पे एच एच एच, मतलब बस ऐसे ही है, बस समझाने के लिए मैं ले रहा हूँ, ठीक है। स्टेबिलिटी मत देखो अभी, स्टेबिलिटी का कंसेप्ट मत लेके आओ। तो कार्बोकैटायन क्या होती है, इसको बोलते हैं कार्बोकैटायन और इसका नाम है कार्ब एनायन, कार्बो एनायन नहीं कार्ब एनायन, याद रखना इसको, ठीक है, कार्ब एनायन। तो कार्बोकैटायन और कार्ब एनायन में क्या होता है, ये कार्बोकैटायन क्या होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की ऑलरेडी कमी रहती है, इस पोजीशन में इलेक्ट्रॉन की कमी रहती है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की इलेक्ट्रॉन ज़्यादा रहता है, राइट। तो जब इलेक्ट्रॉन की कमी रहेगी, ओके, तब ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, ओके। तो अगर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, कोई भी सिस्टम अगर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, तो किस क्या बोलते हैं उसको, एसिड, और अगर इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, छोड़ेगा, तो उसको बेस बोलेंगे। तो कार्बोकैटायन क्या होती है, हमेशा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज है, तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा मतलब कार्बोकैटायन एसिड की तरह बिहेव करता है, ठीक है। सिमिलरली कार्बोकैटायन इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा मतलब वो बेस की तरह बिहेव करता है। बेस मतलब इसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, वो उस इलेक्ट्रॉन को यूज करके वो एज ए बेस वो बिहेव करेगा। तो कार्बोकैटायन एसिड की तरह और कार्ब एनायन बेस की तरह बिहेव करता है, ओके। इसको समझ लो, बाद में काम आएंगी ये। अब देखो अगर मैं इसको पूरा करूँ, मतलब मैं एग्जाम्पल पूरा ले लूँ तो क्या होगा, मान लो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, अच्छा एक काम करते, चलो इंटरेस्टिंग करते थोड़ा, ठीक है। हम क्या करेंगे, इन दोनों का रिएक्शन करवा देंगे, ठीक है, ठीक है। Organic Chemistry में हम कुछ भी कर सकते हैं, तो इन दोनों का रिएक्शन करता कराते हैं। चलो, तो ये कार्ब एनायन मतलब एक एसिड है और एक कार्ब, कार्ब, कार्बोकैटायन एक एसिड है और कार्ब एनायन एक बेस है। तो एसिड और बेस में ही रिएक्शन होता है, मैंने बोला था हमेशा। तो जब एसिड और बेस में रिएक्शन होगा तो इसके पास क्या है, इसके पास ये जो इसके पास ये इलेक्ट्रॉन है इसको छोड़ेगा और ये एक्सेप्ट करेगा, मतलब ये हो गया एसिड, ये हो गया बेस, ये बन गया लुईस बेस, ये बन गया लुईस एसिड। ओके, तो बन के क्या बनेगा, बनेगा ये कि सी एक दो तीन बॉन्ड सी एक दो तीन बन गया इथेन, है ना। बस हाइपोथेटिकल एग्जांपल ले रहा हूँ, इसको सीरियसली मत लेना, क्योंकि स्टेबिलिटी कुछ भी ऐसे इस तरीके से रिएक्शन नहीं होता ना, ये रियल में इस तरीके से एग्जिस्ट करता है ये वाला, ना ये वाला एग्जिस्ट करता है, बस मैंने समझाने के लिए लिया, ठीक है। तो किस तरीके से बॉन्ड बन रहा है देखो यहाँ पे, यहाँ पे बस इसके पास ज़्यादा है, इसके पास कमी है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे नेगेटिव चार्ज मतलब कितना इलेक्ट्रॉन बताओ, बोलोगे दो इलेक्ट्रॉन, नो, नेगेटिव चार्ज मतलब एक ही इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ना कार्बन के पास वन टू थ्री फोर इलेक्ट्रॉन था और एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गया, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन मिलकर एक नेगेटिव चार्ज बन रहा है। तो जब ये नेगेटिव चार्ज से ये बॉन्ड फॉर्म होगा, मतलब कार्बन के पास अभी भी कितने इलेक्ट्रॉन है, देखो one two three one two three, और जो दो इलेक्ट्रॉन था वो दो, वो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है अभी, और इसके पास तो एक कमी थी इलेक्ट्रॉन की, तो वो एक कमी पूरा कर दिया ये इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो नेगेटिव चार्ज न्यूट्रल हो गया, पॉजिटिव चार्ज भी न्यूट्रल हो गया, और ये बन गया ये फॉर्म। तो एसिड और बेस में इस तरीके से रिएक्शन होता है, हो सकता है। तो कार्बोकैटायन और कार्बोएनायन का कंसेप्ट समझ में आ गया कि एसिड बेस के साथ ये किस तरीके से रिलेटेड है। अब आ जाओ दू-, दूसरा कंसेप्ट जो Organic Chemistry में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है इलेक्ट्रोफाइल। मैंने बोला था ना एकदम डीप में जाऊंगा, और न्यूक्लियोफाइल। तो इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल क्या होती है, सिंपल लॉजिक। इलेक्ट्रोफाइल लव्स, इसको मैं थोड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से करूँ, है ना, लव्स इलेक्ट्रॉन्स और दिस लव्स न्यूक्लियस, है ना। Electrophile loves electrons, nucleophile loves nucleus. तो अगर इलेक्ट्रॉन को पसंद करेगा, इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होती है, नेगेटिव। ओके, तो जब ये नेगेटिव, कोई भी इलेक्ट्रोफाइल नेगेटिव चार्ज को पसंद कर रहा है तो खुद का चार्ज क्या है, पॉजिटिव। देखो ना सिंपल लॉजिक, याद रखना ही नहीं है। और सिमिलरली अगर न्यूक्लियस, इसका चार्ज क्या होता है, पॉजिटिव, तो जब कोई भी न्यूक्लियोफाइल अगर पॉजिटिव चार्ज को प्रीफर कर रहा है, दैट मीन्स उसका चार्ज क्या है, नेगेटिव। तो न्यूक्लियोफाइल नेगेटिव होती है, इलेक्ट्रोफाइल पॉजिटिव होती है, है ना। अब जब पॉजिटिव चार्ज है इलेक्ट्रोफाइल के पास, मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी है, न्यूक्लियोफाइल के पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है। चलो एग्जाम्पल लेते हैं एक एग्जाम्पल मैं इस तरीके का लूँगा, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल का एग्जाम्पल लेता हूँ पहले। इलेक्ट्रोफाइल चलो ले लेता हूँ आ, क्या लूँ क्या लूँ क्या लूँ, चलो एक कार्बोकैटायन ले लेता हूँ मैं, ठीक है, सी एच थ्री एच, दो सी एच थ्री है और एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। तो इसको हम इलेक्ट्रोफाइल क्यों बोलेंगे? इसके ये तो कार्बोकैटायन तो ऑलरेडी है ही, वो तो है ही, लेकिन हम इसको Organic Chemistry में एक इलेक्ट्रोफाइल भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है और ये इलेक्ट्रॉन को पसंद करेगा, दिस विल लव इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ऑलरेडी कमी है। अगर मुझे भूख लगा है तो मैं खाना को पसंद करूंगा ना, same is true for here, okay. तो जब इलेक्ट्रॉन को पसंद करेगा मतलब ये एक इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है। अब इलेक्ट्रोफाइल के में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, तो ये इलेक्ट्रॉन को प्यार करता है, इलेक्ट्रॉन पसंद करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन के एक्सेप्ट करना चाहता है, वन टू एक्सेप्ट और गेट इलेक्ट्रॉन्स। तो अगर इलेक्ट्रॉन के एक्सेप्ट करना चाहता है तो according to Lewis concept, okay, electron को एक्सेप्ट कौन करता है, एसिड, है ना। तो ये क्या बन बन गया, ये एक बन गया एसिड, है ना। मतलब जो इलेक्ट्रोफाइल होती है वो इक्विवेलेंट टू एसिड होती है, समझ गए ना। सिमिलरली उल्टा करके अगर मैं समझाऊं, एग्जाम्पल लूँ क्या, नहीं छोड़ो, बोर हो, बोर करूंगा मैं आपको। आ, चलो एन एच टू माइनस लेता हूँ, तो इसके पास क्या है, नेगेटिव चार्ज है, तो ये क्या पसंद करेगा, पॉजिटिव चार्ज को पसंद करेगा। अगर पॉजिटिव चार्ज को ये पसंद कर रहा है, ये, ये अगर पसंद, पसंद कर रहा है तो ये कि खुद क्या होगा, एक न्यूक्लियोफाइल होगा। और न्यूक्लियोफाइल होगा मतलब इलेक्ट्रॉन, अगर इसके पास कोई दूसरा चीज़ आएगा, दूसरा कोई एटम आएगा जिसके पास, जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, मान लो यही आ गया, ठीक है, चलो रिएक्शन करवा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, करवा देते रिएक्शन। तो ये नेगेटिव चार्ज से ये पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रल करेगा और प्रोडक्ट क्या फॉर्म होगा, C H three C H C H three N H two, है ना। तो इस तरीके का प्रोडक्ट फॉर्म होगा। तो ये जो क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। क्यों? क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज को, न्यूक्लियस को प्यार करता है, न्यूक्लियस को पसंद करता है, न्यूक्लियस को खाना चाहता है, न्यूक्लियस को पाना चाहता है, इसलिए। और ये जो सिस्टम है इलेक्ट्रोफाइल, वो इलेक्ट्रॉन को पाना चाहता है, इसलिए। तो जैसे कि एसिड बेस में रिएक्शन होती है, सिमिलरली अगर ये एसिड की तरह बिहेव कर रहा है, सिमिलरली इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा है, नेगेटिव चार्ज छोड़ रहा है, तो ये किस, किसकी तरह बिहेव करेगा, बेस की तरह। मैंने क्या बोला था, एसिड बेस में ही हमेशा रिएक्शन होती है, एसिड और बेस में ही हमेशा रिएक्शन होती है, ठीक है। तो हो गया रिएक्शन और प्रोडक्ट हमें मिल गया ये। तो एसिड और बेस में जिस तरीके से रिएक्शन होता है, सिमिलर तरीके से जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो बेस के इक्विवेलेंट होता है, ओके। और एसिड और बेस में जैसे रिएक्शन होता है, मैंने बोला, सिमिलरली इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल इन दोनों में रिएक्शन होता है, ओके। तो आई होप ये पूरा कंसेप्ट, एसिड बेस का कंसेप्ट, कैटायन एनायंस किस तरीके से काम करता है, इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल किस तरीके से काम करता है, वो आपको समझ में आ गया पूरी तरीके से, ठीक है। चलो अब कुछ एक्स्ट्रा करते हैं। एक्स्ट्रा मतलब मैं एक चीज़ समझाऊंगा, उसके बाद हम एग्जाम्पल्स में जाएंगे, राइट। तो अब समझ जाओ, एक नाम आपने सुना होगा के ए, एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट, और पी के ए, ओके, तो के को हम किस तरीके से डिफाइन करना है, चलो मान लो एक एसिड ले रहा हूँ एच सी एल, इसको पानी में डिजॉल्व करता हूँ एच टू ओ, क्या बनेगा एच थ्री ओ प्लस और क्या बनेगा सी एल माइनस, क्योंकि ये जो ऑक्सीजन का लोन पेयर होगा ये खा जाएगा, मैंने दिखा दिखाया अभी, और ये जो बॉन्ड होगा यहाँ पे, ये बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा। तो मैं इसको रिएक्शन को मैं दिखाऊंगा नहीं, ठीक है, इसको रख देता हूँ यहाँ पे। अब ये हमें पता है कि एसिड है, ये हमें पता है एक बेस है ऑफकोर्स, तो एसिड से क्या बनेगा कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेट बेस, ठीक है। और अगर ये इसको हम बेस लेंगे तो इसके क्या बनेगा कॉन्जुगेट एसिड, है कि नहीं, हो गया ना। अब हमें, मैं क्या करूँगा यहाँ पे के ए और पी एच याद रखना, Acidity को डिटरमाइन करने के लिए हमें, हम कौन से स्केल यूज करते हैं, pH scale. Okay, zero sorry seven fourteen zero. तो यहाँ पे अगर कोई सिस्टम है वो क्या है, न्यूट्रल है। अगर लेफ्ट में आएगा क्या होगा, वो एसिड होगा, और अगर राइट में जाएगा वो क्या होगा, बेस होगा। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, हमें समझना है जो पीएच है ना और पीके है, पीकेए है और के है, ये किस तरीके से रिलेटेड है। क्योंकि कहीं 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 पे क्या होता है, Acidity पीएच जब डिक्रीज होता है ना, पीएच का वैल्यू यहाँ पे जो पीएच स्केल है, इस पीएच स्केल में जो सेवन से नीचे आता है पीएच का वैल्यू जितना नीचे आएगा पीएच उतना घटेगा और Acidity उतना बढ़ेगा, क्योंकि Acidity इस डायरेक्शन में इंक्रीज हो रहा है, Basicity ऑपोजिट इस डायरेक्शन में इंक्रीज होगा, मतलब पीएच का वैल्यू जितना इंक्रीज होगा उतना ही Basicity इंक्रीज होगा या फिर बेसिक कैरेक्टर इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अब हमें एग्जाम में हमेशा ये नहीं पूछेंगे कि कंपेयर द Acidity ऑर्डर, पूछ सकते compare the pH values, okay, और which of the following is the correct, shows the correct pH values, correct order of pH values, और correct order of pK values, और correct order of K values, okay. तो के इतना फेमस नहीं है, पी, पीएच और पीके ये दोनों ज़्यादा फेमस है। तो इसका फिजिकल में पूरा कैलकुलेशन है, लेकिन मैं Organic Chemistry में समझने के लिए आपको बता दूंगा, एक इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। pH is equal proportional to pKa, ठीक है, प्रोपोर्शनल टू वन बाई के ए, इसको याद रख लेना, ओके। देखो जो पीएच होती है, अगर पीएच डिक्रीज होगा तो Acidity बढ़ेगा, प्रोपोर्शनल टू पीके मतलब अगर पीकेए डिक्रीज होगा तो भी Acidity बढ़ेगा, ठीक है। तो पीएच और पीकेए एक प्रोपोर्शनलिटी प्रोपोर्शनल है ये दोनों, ठीक है। तो अगर पीएच ऑर्डर मतलब Acidity ऑर्डर मांग, मांग रहा है कोई, तो पीएच ऑर्डर और पीके ऑर्डर सेम होगा, याद रखना इस बात को।
पीएच मतलब पीके, पीके बोलेंगे तो फटाक से याद रखना पीएच ही मांग रहा है वो, पीके देख के घबराना मत, के तो उल्टा होता है मैंने बता दिया। तो जो इसका ऑर्डर होगा वो अपोजिट होगा के के साथ। के उतना फेमस नहीं है तो ये दोनों जितना फेमस है, ठीक है, इसमें क्वेश्चंस आते नहीं है ज़्यादा, लेकिन कंसेप्ट सेम ही है। तो इसका पूरा कंसेप्ट जो के होता है ना, के ये जो एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट इसको के बोलते हैं। और पी के का मतलब क्या होता है, माइनस लॉगरिथम ऑफ के होता है। और पी एच का मतलब क्या होता है, minus logarithm of H plus का कंसंट्रेशन होता है। तो ये सारी चीज़ें फिजिकल केमिस्ट्री की चीज़ें हैं, तो यहाँ पे मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा, बस यहाँ पे ये, ये बताना था P H is proportional to P K, ठीक है, याद रखना इसको। चलो अब हाँ हो गया हमारा पूरा Acidity Basicity का जो बेसिक चीज़ें था, बेसिक कंसेप्ट था वो पूरा। अब हमें क्या करना है, अब हमें डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट कि कौन कौन सा इफेक्ट किस तरीके से आ, काम करता है Acidity और Basicity के ऊपर, या फिर एसिड और बेस का स्ट्रेंथ हम किस तरीके से निकालेंगे वो हमें देखना है। चलो पहले एक काम करते, कुछ स्ट्रेंथ निकालने की कोशिश करते हैं। Strength of acid and bases. मैं अभी स्ट्रेंथ डायरेक्टली निकालूंगा नहीं, बस ये सिखाऊंगा कि किस तरीके से निकालना है। उसके बाद तो मैंने बोला ट्वेंटी थर्टी एग्जाम्पल्स में दूंगा, हर एक तरीके के एग्जाम्पल्स में दूंगा। अभी मैं ये दिखाऊंगा कि किस तरीके से निकालना है, ठीक है। चलो ओके, अब देखो मैंने एक चीज़ बताया था एसिड और कॉन्जुगेट एसिड या बेस कॉन्जुगेट बेस, है ना। तो पहले चलो एसिड को लेते हैं, ठीक है। इस पहले चलो एसिड को कंसिडर करते हैं। एसिड के केस में क्या होता है, एसिड में मान लो कौन सा एसिड लेना है हमें, चलो मैं काम करता हूँ एसिडिक एसिड ले लेता हूँ, C H three C double bond तोड़ के लिखता हूँ इसको ओ एच, तो इसको हम एसिटिक एसिड बोलते हैं, ठीक है, एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड का जो ये एच है इसको हम एसिड क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये एच प्लस छोड़ता है। तो ये छोड़ेगा किस तरीके से, ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ जाएगा, तो अगर आ गया तो एच प्लस छोड़ दिया, बनेगा क्या, C H three C double bond O O minus. तो ये पहले क्या था, एक एसिड था, ये एक एसिड था, ठीक है, ये पहले क्या था, एक एसिड था, अभी क्या बन गया एच प्लस छोड़ने के बाद कॉन्जुगेट बेस। याद आया क्या बोला था मैंने, कॉन्जुगेट बेस। ये तो बेस बन गया ना, क्योंकि सिमिलर तरीके से अगर ये ओ माइनस एच प्लस को एक्सेप्ट करेगा, ये एक्सेप्ट कौन करता है, एक बेस करता है, तो ये बन जाएगा। तो अगर इस लेफ्ट से राइट में जाऊँ तो ये एसिड, ये कॉन्जुगेट बेस, और अगर राइट से लेफ्ट आऊँ तो ये बेस और ये कॉन्जुगेट एसिड सिमिलर है। तो हम राइट से लेफ्ट नहीं आएंगे, हम एसिड डिस्कस कर रहे हैं, तो एसिड से हमें कॉन्जुगेट बेस एक्सप्लेन करना है। ओके, अब मान लो अब हमें इस स्ट्रेंथ किस तरीके से निकालना है उसको समझने के लिए कुछ बेसिक कंसेप्ट समझनी है कि जो एसिड होती है इसका Acidity ये स्ट्रॉन्ग है या वीक है। वीक एसिड हो सकता है, स्ट्रॉन्ग एसिड हो सकता है। अगर या फिर मान लो दो तीन एसिड को दे दिया, बोला कि इसको सही ऑर्डर में सजाओ, उसको ऑर्गेनाइज करो, ठीक ऑर्डर में, सही ऑर्डर में ऑर्गेनाइज करो, तो कैस किस तरीके से करोगे? तो आपको क्या करना है, आपको पहले उसका कॉन्जुगेट बेस निकालना है एच प्लस को छोड़ के। अगर सिस्टम में एच प्लस अवेलेबल हो तो, अगर सिस्टम में एच प्लस अवेलेबल नहीं है तो कुछ और तरीका है, लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चंस आएंगे मैक्सिमम क्वेश्चंस में ही एच प्लस अवेलेबल रहेगा, इसलिए दिक्कत की बात नहीं है कुछ भी, ठीक है। तो हमें क्या करना है, पहले एच प्लस छोड़ देना है, मतलब ये एसिड है, एसिड क्या करेगा, एच प्लस छोड़ेगा, छोड़ के क्या बनाएगा, कॉन्जुगेट बेस बनाएगा, ओके। अब क्वेश्चन देखो, अब अगर वो एसिड बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड मतलब क्या, बहुत इजीली, एसिड किसको बोलते हैं, जो एच प्लस छोड़ता है, तो अगर वो ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होगा तो वो इजीली एच प्लस छोड़ेगा, ठीक है। तो अगर ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, बहुत पावरफुल एसिड है, तो इजीली एच प्लस छोड़ेगा, छोड़ के क्या बनेगा, ये बनेगा। मतलब ये तो ये ये एच प्लस छोड़ के ये तब बनेगा ना जब जो बनेगा, मतलब जो कॉन्जुगेट बेस बनेगा, जब वो स्टेबल बनेगा तब। अगर कॉन्जुगेट बेस जो फाइनल प्रोडक्ट बन रहा है एच प्लस छोड़ने के बाद, अगर वो स्टेबल ही नहीं है तो वो क्यों छोड़ेगा एच प्लस, या फिर वो स्ट्रॉन्ग क्यों है? स्ट्रॉन्ग होने के लिए उसका कॉन्जुगेट बेस भी at the same time stable होना चाहिए। अगर कॉन्जुगेट बेस स्टेबल होगा तो ही तो एच प्लस छोड़ेगा ना वो। अगर एच प्लस छोड़ के ये जो बना वो स्टेबल ही नहीं है तो फिर से वो एक्सेप्ट करके फिर से ये बन जाएगा। तो अगर ये यही बन, बन, बन के रहेगा सिस्टम में तो इस इस प्लस छोड़ेगा छोड़ेगा कैसे ये? अगर एच प्लस नहीं छोड़ेगा तो हम इसको स्ट्रॉन्ग एसिड क्या किस तरीके से बोलेंगे, कैसे बोलेंगे, समझ रहे हो, फील कर पा रहे हो ना? तो हमें एसिड के स्ट्रेंथ, एसिड का स्ट्रेंथ देखने के लिए हमें देखना है कॉन्जुगेट बेस का स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी देखना है, सॉरी स्टेबिलिटी, हमें इसका स्टेबिलिटी देखना है। More the stable the conjugate base C B, देखो इसको मैं सी बी बोलता हूँ, conjugate base, more will be the acidity, ठीक है ना। कॉन्जुगेट बेस जितना स्टेबल होगा सिस्टम, पेरेंट सिस्टम उतना ही ज़्यादा एसिडिक होगा। क्लियर हुआ? आई होप हो गया पूरा क्लियर। तो देखो अगर मैं फिर से एक बार बता देता हूँ, अगर कॉन्जुगेट बेस स्टेबल ही नहीं होगा तो एच प्लस नहीं छोड़ेगा। तो इसको एसिडिक होने के लिए, इसको एच प्लस छोड़ने के लिए, छोड़ने के बाद जो बनेगा वो स्टेबल होना चाहिए, राइट। तो अगर ये स्टेबल है तो बोलेगा ठीक है भाई मैं स्टेबल होने के लिए एच प्लस छोड़ता हूँ और स्टेबल हो जाता हूँ, है ना।
I hope now it's clear. तो कॉन्जुगेट बेस के स्टेबिलिटी देखना है, अगर Acidity का एसिड का Acidity कंपेयर करना है या फिर एसिड का एसिड स्ट्रेंथ मेजर करना है हमें। कंपेयर मैं बाद में करूँगा, बस स्ट्रेंथ किस तरीके से निकालना है वो मैं दिखा रहा हूँ, समझा रहा हूँ आपको, ठीक है। चलो दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ बेस का। अब क्या पढ़ना है, बेस। अब बेस के लिए क्या होगा, चलो एक बेस ले लेते हैं। कौन सा बेस लेना है हमें, आ, कौन सा बेस लेना है, हम्म चलो ले लेता हूँ मैं, ओ एच माइनस ले लेता हूँ। दूसरा कलर यूज करना है, ओके, ओ एच माइनस, ठीक है। ओ एच माइनस बेस को लेके क्या कर, करूँगा मैं, इसको मैं क्या करूँगा, एसिड इंट्रोड्यूस करूँगा, एच प्लस इंट्रोड्यूस करूँगा, राइट। तो हमें ऑलरेडी पता है कि ये एक, ये एक बेस है, है ना। हमें पता है हाइड्रोक्सिल एन ए ओ एच में क्या होता है, N A, N A O H में N A plus O H minus, तो एक बेस ही तो है। तो बेस क्या करता है, इलेक्ट्रॉन पेयर छोड़ता है या फिर एच प्लस एक्सेप्ट करता है। According to Louis, Lewis theory electron pair छोड़ता है, तो ये लोन पेयर ये छोड़ेगा या इस तरीके से, या फिर अगर ये एच प्लस को एक्सेप्ट करेगा तो ये बन जाएगा बेस। ओके, अब देखो, अब लॉजिक ये देखो, अब जब ये एच प्लस इस पर्टिकुलर एच प्लस को एक्सेप्ट कर लेगा तो क्या बनेगा, ओ एच माइनस था पहले तो ओ एच था पहले, अब इस तरीके से एक्सेप्ट कर रहा है तो इसको न्यूट्रल करेगा और इसको भी न्यूट्रल हो जाएगा क्योंकि ये शेयर कर रहा है, इसको दे रहा है थोड़ा सा। तो ये क्या है, एच टू ओ तो है, मतलब क्या है, वाटर तो है, तो वाटर स्टेबल है कि नहीं, ऑफकोर्स स्टेबल है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, जो वाटर फॉर्म हो रहा है, वाटर फॉर्म हो रहा है, इसको हम क्या बोलेंगे अभी, इसको हम बोलेंगे कॉन्जुगेट एसिड, है ना। अगर कॉन्जुगेट एसिड स्टेबल है तो ही, अगर ये स्टेबल है, मतलब ये प्रोडक्ट जो फॉर्म हो रहा है अगर ये स्टेबल होगा ये प्रोडक्ट, तो ही O H minus H plus accept करके प्रोडक्ट बनाएगा। मतलब ये मेहनत क्यों करेगा, इसकी ये मेहनत करके क्यों एच प्लस को एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। Negative charge positive charge attraction तो होगा, लेकिन अगर प्रोडक्ट बनाना है और वो प्रोडक्ट स्टेबल ही ना हो तो वो क्यों करेगा, क्यों एक्सेप्ट करेगा वो, राइट। तो ये एक्सेप्ट इसलिए कर रहा है, ये बेसिक कैरेक्टर इसलिए दिखा रहा है क्योंकि जो प्रोडक्ट बनेगा फाइनली, जो कॉन्जुगेट एसिड बनेगा, जो स्टेबल फॉर्म बनेगा, या फिर जो प्रोडक्ट हमें मिलेंगे वो स्टेबल हो इस तरीके से, इसलिए बनाएगा वो। मतलब कॉन्जुगेट एसिड का अगर एसिड अगर स्टेबल है तो हम बोल सकते हैं वो कोरस्पॉन्डिंग जो पेरेंट बेस है ना वो बहुत बेसिक है। अगर कॉन्जुगेट एसिड का स्ट्रेंथ मतलब स्टेबिलिटी जितना ज़्यादा होगा, बेस का बेसिक स्ट्रेंथ उतना ही ज़्यादा होगा। इसका स्टेबिलिटी देखना है मतलब क्या करना है हमेशा, अगर हमारे पास एसिड हो तो उसको इस प्लस छोड़ के देखना है, कॉन्जुगेट एसिड कॉन्जुगेट बेस जो बन रहा है उसका स्टेबिलिटी डिटरमाइन करना है। अगर ये बहुत ज़्यादा स्टेबल है मतलब ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, सिमिलरली अगर हमारे पास बेस है, बेस को क्या करवाना है कि एच प्लस खिला दो, खिला के देखो जो प्रोडक्ट बन रहा है मतलब कॉन्जुगेट एसिड बन रहा है वो स्टेबल है कि नहीं। अगर वो स्टेबल है दैट मीन्स ये खा खाएगा, अगर ये खाएगा, खाएगा कब, जब ये बेस बन, बेसिक कैरेक्टर दिखाएगा। अगर ये खा रहा है और प्रोडक्ट स्टेबल बन रहा है मतलब ये बेसिक है, बहुत स्ट्रॉन्ग वाला बेसिक है, स्ट्रॉन्गली बेसिक है। क्लियर हुआ एसिड और बेस का concept conjugate acid base theory से? I hope it's done, I hope ये हो गया क्लियर। बाकी मैंने बोला ना कंपेयर, बहुत सारे एग्जांपल्स है कि कंपेयर तो मैं करवाऊंगा बहुत सारा, अभी बस समझ जाओ इसके बारे में कि हो क्या रहा है यहाँ पे, चल क्या रहा है, ठीक है। ओके डन। चलो मैं इसी लगे हाथ एक चीज़ बता देता हूँ आपको, आपको शायद पता है ये, फिर भी बता देता हूँ। जो एच टू होती है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो एच प्लस दो काम कर सकते हैं, एच प्लस दो काम कर सकता है, एक एच प्लस एक्सेप्ट कर सकता है एच प्लस को, H plus H sorry water accept कर सकता है एच प्लस को, वाटर रिलीज कर सकता है एच प्लस को। अगर जब एक्सेप्ट करेगा तो हम उसको हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं, हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं। अगर रिलीज करेगा क्या बनेगा, O H minus, hydroxyl ion, ठीक है, ये बनेगा। देखो पता है आपको, फिर भी मैं एक चीज़ बताता हूँ, बता, बता देता हूँ आपको। और हाइड्रोनियम आयन जो एच थ्री ओ प्लस होता है, होता है उसको हम एच प्लस भी लिख सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा एक्यूरेट है, ठीक है, एक्यूरेट ज़्यादा एच थ्री ओ प्लस है, बट हम इसको एच प्लस भी लिख सकते हैं, तो ये दोनों इक्विवेलेंट होता है। हाइड्रोक्सिल आयन को ओ एच माइनस से लिखा जाएगा, ठीक है, तो इसका कोई ऑप्शन नहीं है, कुछ और तरीके से हम नहीं लिख सकते हैं। लेकिन इसीलिए देखो तो मतलब एच थ्री एच टू मतलब पानी जो है वो एसिड भी है। हाइड्रोनियम आयन के पास क्या है, इलेक्ट्रॉन की कमी है इसलिए पॉजिटिव चार्ज है, और इसके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है इसलिए नेगेटिव चार्ज है। दैट मीन्स वाटर जो होता है वो एज ए एसिड और एज ए बेस दोनों तरीके से काम कर सकता है, इसलिए वाटर को हम बोलते हैं बोलते हैं एम्फोटेरिक सिस्टम, एम्फोटेरिक सॉल्वेंट, ठीक है। सॉल्वेंट मतलब जो लिक्विड चीज़ें होती है उसको सॉल्वेंट बोला जाता है स्पेशली। तो एम्फोटेरिक सॉल्वेंट बोलते हैं हम वाटर को, याद रखना। तो ये एज ए एसिड या फिर एज ए बेस दोनों तरीके से काम कर सकता है, ठीक है। तो इसकी याद रख लेना, ये समझने में समझने में आसानी होगी कि हमें कुछ भी सॉल्यूशन बनाना हो उसमें हम वाटर में क्यों डिजॉल्व करते हैं, क्योंकि वाटर न्यूट्रल है। वाटर पहली बात न्यूट्रल है, और दूसरी बात क्या है, वाटर एम्फोटेरिक है। उस वो सिस्टम जो सिस्टम हमें मिलेंगे, मतलब हम एच सी एल का पाउडर अगर ऐड करेंगे, क्रिस्टल अगर ऐड करेंगे, एच सी एल क्रिस्टल अगर ऐड करेंगे तो क्या होगा, एच सी एल क्रिस्टल से क्या बनाएगा, ये तो न्यूट्रल है ऑलरेडी, वाटर वाटर में डिजोल्व करेंगे तो पूरा सिस्टम जो एसिडिक बन जाएगा। तो एसिड किसका प्रॉपर्टी है, एच सी एल का प्रॉपर्टी है। तो वो वाटर बस हेल्प करता है सिस्टम को उस पर्टिकुलर जो प्रॉपर्टी से उसको अचीव करने में। ओके, तो ये हुआ हमारा वाटर का पूरा कंसेप्ट जो आपको ऑलरेडी पता था, मैंने बस एक बार बता दिया। ओके, अब देखो अभी हमें क्या करना है, कुछ कंपैरिजन देखना है और एक और बॉन्ड स्ट्रेंथ को यूज करके हमें Acidity कंपेयर करना है थोड़ा सा, ठीक है। चलो मैं एक एग्जांपल देता हूँ। बॉन्ड स्ट्रेंथ, and acidity. मैं चार एग्जाम्पल लेता हूँ, ठीक है, H F, H C L, H B R, H I. इसमें किसका बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रेंथ स्ट्रांग है और किसका कम, ऑर्डर बताओ, किस तरीके से बताओगे? देखो जो हाइड्रोजन होता है उसका वन एस ऑर्बिटल ओवरलैप करता है और फ्लोरीन होता है उसका कौन सा ऑर्बिटल ओवरलैप करता है, टू पी। ओके, यहाँ पे हाइड्रोजन क्या है, वन एस, इसका क्या है, थ्री पी। सिमिलरली यहाँ पे वन एस, या ये क्या है, फोर पी, ये क्या है, फाइव पी। तो हर केस में one S one S hydrogen का है। मतलब हमेशा याद रखना वो बॉन्ड ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है, वो बॉन्ड ज़्यादा स्टेबल होगा जिसका जो principal quantum number, principal quantum number क्या होती है, N S, N P, N S two, N P six, इस तरीके से होता है ना। एन मतलब one S two, two P six, one two P, two S two, two P six, इस तरीके से जो N one S two S two one वो जो था उसको हम एन बोलते हैं। तो एन मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। ये दोनों सिस्टम में, जिस दोनों सिस्टम में बॉन्ड फॉर्मेशन होगा या बॉन्ड रहेगा, वो दोनों सिस्टम में अगर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर मतलब एन का डिफरेंस जितना कम होगा, अगर मैक्स मिनिमम कम जीरो होगा, two P two P overlap, overlap जैसे कार्बन कार्बन क्या होता है, two P two P overlap होता है, तो मिनिमम जीरो हो सकता है। तो डिफरेंस जितना कम होगा सिस्टम उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा, मतलब बॉन्ड सिस्टम का जो बॉन्ड होगा ना स्ट्रांग होगा, स्ट्रॉन्गेस्ट, यहाँ पे स्ट्रॉन्गेस्ट है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वन और टू डिफरेंस कितना है, one, two minus one equals to one, यहाँ पे क्या है, three minus one equals to two, यहाँ पे क्या है, four minus one equals to three, और यहाँ पे five minus one equals to four. तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का डिफरेंस जितना कम होगा वो बॉन्ड उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा, ठीक है। मतलब देखो अब ये लॉजिक साइंटिफिकली किस तरीके से ट्रू है समझो। हाइड्रोजन और fluorine principal two P two P और वन एस ओवरलैप हो रहा है, मतलब ये two P three P four P five P किसका साइज बड़ा है, ऑफकोर्स फोर पी और फाइव पी का साइज बहुत बड़ा है, वो बाहर बहुत बाहर है, न्यूक्लियस से बहुत दूर है। अगर बहुत दूर है, न्यूक्लियस से बहुत दूर है, यहाँ पे टू पी है, यहाँ पे फाइव पी है, मतलब बहुत दूर है, मतलब बहुत बड़ा उसका ऑर्बिटल है। अगर ऑर्बिटल बड़ा है मतलब उसका जो शेल्स होंगे कोरस्पॉन्डिंग वो भी बहुत बड़ा है, मतलब हाइड्रोजन इतना सा है और इसका साथ जो बॉन्ड कर रहा है बहुत बड़ा शेल इतना सा है, तो इत, इत, इतने छोटे चीज़ों के चीज़ों के साथ, छोटे एटम के साथ इतना बड़ा एटम किस तरीके से ओवरलैप करेगा, तो इस तरीके से ओवरलैप होगा ना, छोटा फिर इतना बड़ा, इस तरीके से ओवरलैप होगा, तो ओवरलैपिंग अच्छे से होता नहीं है। लेकिन अगर दोनों हाइड्रोजन और फ्लोरीन दोनों इस तरीके से, ये इतना है, फ्लोरीन सपोज इतना है, तो इस तरीके से बॉन्ड ओवरलैपिंग अच्छे से होती है, ठीक है। तो इसका जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का डिफरेंस कम रहेगा, मतलब उसका साइज का डिफरेंस भी कम रहेगा, साइज कॉम्पेरेबल होगा, साइज कॉम्पेरेबल होगा मतलब ओवरलैपिंग अच्छे से होगा, ओवरलैपिंग अच्छे से होगा मतलब बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रांग होगा। इसीलिए ऊपर से जब हम नीचे आते हैं ना, तब बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होता है, धीरे धीरे डिक्रीज हो जाता है, डिक्रीज बॉन्ड स्ट्रेंथ।
ठीक है। अब एच एफ से एच आई में आएंगे तो बॉन्ड स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगा। अब बताओ, अगर मान लो इसका हम Acidity कंपेयर करें तो Acidity में क्या होता है, एच प्लस छोड़ने का प्रोबेबिलिटी, मतलब कौन सा बॉन्ड वीक है सबसे ज़्यादा, एच आई का बॉन्ड वीक है, तो कौन इजीली एच प्लस छोड़ेगा, वीक बॉन्ड से, ये बॉन्ड वीक है, मतलब ये एच आई का हाइड्रो एच प्लस इजीली निकल सकता है सिस्टम से। इसीलिए क्या होगा, जब हम ऊपर से नीचे आएंगे ना, acidity D I T Y increases, acidity increases, ठीक है। ऊपर से नीचे जब आएंगे हम Acidity बढ़ जाएगा। Acidity बढ़ेगा मतलब क्या, पीएच क्या होगा, ऊपर से नीचे आए आने जब आएंगे हम पीएच इंक्रीज इंक्रीजेस, और अगर पीएच इंक्रीज होगा, मैंने क्या बोला, पीके क्या होगा, सॉरी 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 मैंने गलत बोल दिया, सॉरी, थोड़ा सा माफ़ी चाहता हूँ यहाँ पे, सॉरी, पीएच इंक्रीज नहीं, Acidity बढ़ने से पीएच इंक्रीज नहीं होता, ठीक है, चलो ठीक कर लेता हूँ। पीएच डिक्रीजेस ऊपर से नीचे आना, ठीक है, और अगर पीएच डिक्रीज करेगा, pH is proportional to PK, तो पीके क्या होगा, डिक्रीजेस। तो ऑर्डर क्या होगा, एच एफ, अगर हम कंपेयर करें Acidity का तो इस तरीके से चेंज होगा हर चीज़, राइट। तो आई होप आप समझ गए होंगे बॉन्ड स्ट्रेंथ के साथ Acidity किस तरीके से डिपेंड करता है, right. I hope it's okay done now. तो पीएच पीके का कंट्रीब्यूशन भी किस तरीके से होता है वो भी आपने समझ गए होंगे। अब एक और कंट्रीब्यूशन ले रहा हूँ मैं, वो होगा इफेक्ट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन। देखो मैंने एग्जाम्पल में नहीं गया, बहुत सारे कॉन्सेप्ट है जो हमें समझनी है एग्जाम्पल्स में जाने से पहले, ताकि एग्जाम्पल्स जब मैं करवाऊंगा एक एक एग्जाम्पल को आप इजीली समझ पाओ, ठीक है। तो हाइब्रिडाइजेशन का, तो Organic Chemistry में बेसिकली तीन हाइब्रिडाइजेशन यूज होता है, एक है एस पी थ्री, दूसरा एस पी टू, तीसरा एस पी, ठीक है। बाकी S P three D two, S P three D इस तरीके का यूज़ नहीं होता जनरली, राइट। तो एस पी थ्री में क्या होता है, देखो टोटल अगर मान लो एस और तीन पी, एक वन एस और थ्री पी है ना। एस पी टू में क्या होता है, वन एस और टू पी। एस पी में क्या होता है, वन एस और वन पी, मतलब एस पी में इक्वल इक्वल डिवीजन हो रहा है। देखो आ, आधा एस और आधा पी, मतलब fifty percent S plus fifty percent P. यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो तीन पार्ट में डिवाइड हो रहा है, वन एस के ऊपर क्या है, वन है और पी के ऊपर टू है, तो तीन पार्ट में डिवाइड हो रहा है। तो तीन पार्ट में मतलब एस को मिलेगा थर्टी थ्री परसेंट लगभग और पी को मिलेगा, चलो मैं क्लियर करके लिखता हूँ इसको, तो एस को मिलेगा कितना, थर्टी थ्री परसेंट एस, और पी को मिलेगा sixty six percent P character. Okay, similarly जो ये है फर्स्ट सिस्टम है, एस पी थ्री सिस्टम है, इसमें क्या होगा, हमें मिलेंगे twenty five percent S plus seventy five percent P. तो ये तीनों पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं इस तरीके से। अब इसका मतलब क्या है, देखो ये जो ट्वेंटी फाइव परसेंट और twenty five percent seventy five percent ये जो है ना, एक कैरेक्टर है, मतलब ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में एस कैरेक्टर होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट और पी कैरेक्टर होता है seventy five percent. S P two में एस कैरेक्टर थर्टी थ्री और पी कैरेक्टर सिक्सटी सिक्स, एस पी में एस कैरेक्टर फिफ्टी और पी कैरेक्टर भी फिफ्टी परसेंट, ओके फिफ्टी परसेंट होता है, फिफ्टी परसेंट, ओके डन। तो अभी इसका करना क्या है, देखो याद रखना, एक एग्जांपल, एक, एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें समझा रहा हूँ। ये क्वेश्चन आया था जैम में, लगभग आता रहता है, इस साल में भी आया था ट्वेंटी ट्वेंटी में शायद, ठीक है। एक क्वेश्चन याद रखना, S character, S character is proportional to electronegativity, electronegativity, इसको दिमाग में छाप लो। जो एस कैरेक्टर होती है ना वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी प्रोपोर्शनल होती है। मतलब कोई भी सिस्टम होंगे अगर उसका एस कैरेक्टर ज़्यादा हो, मतलब मोर एस कैरेक्टर, कोई भी एटम होगा जो भी है सिस्टम में, कोई भी एटम होगा, ठीक है, उस एटम का अगर एस कैरेक्टर ज़्यादा हो, मतलब अगर वो आ रहा हो उसमें more S character proportional to more electronegativity, तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लेस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ये हम क्यों यूज़ कर रहे हैं? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, मोर लेस किस क्यों यूज़ कर रहे हैं आप? चलो इसको समझाने के लिए और बाकी जो मैंने अभी इग्नोर किया उसको समझाने के लिए एग्जाम्पल लेता हूँ मैं एक। क्या करता हूँ, एग्जाम्पल में ये लूँगा सी, इस तरीके का एग्जाम्पल। चलो हो गया मेरा एग्जाम्पल लेना। तो तीनों एग्जाम्पल में हाइब्रिडाइजेशन निकालना मैंने सिखा दिया था, ये क्या होगा वो देखने के लिए पहला वीडियो देख लो, मैं डिस्कस नहीं करूँगा। ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होगा, ये कार्बन, ये कार्बन, दूसरा कार्बन भी सेम होगा हर एक सिस्टम में, ठीक है। ये कार्बन क्या होगा, एस पी टू हाइब्रिडाइज हाइब्रिडाइज्ड होगा, ये कार्बन क्या होगा, एस पी हाइब्रिडाइज होगा। तो इसमें एस कैरेक्टर कितने हैं, twenty five percent S character, right. इसमें कितने हैं, थर्टी थ्री परसेंट, देखो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री होता है तो मैंने इग्नोर कर दिया एस कैरेक्टर। इसमें क्या होता है, फिफ्टी परसेंट एस कैरेक्टर इन तीनों कार्बन में। बाकी जो कार्बन से मतलब ये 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 सेम ही होंगे, बस मैंने एक कार्बन कंसिडर किया। अब समझ में आ रहा है कि मैंने क्यों बोला कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लेस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अब देखो ये तीनों कार्बन में तो कार्बन ही एटम है ना, तो कार्बन का अब अगर मैं बोलूँ इन तीनों कार्बन में किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, बताओ किस तरीके से बताओगे, बोलो। ये कार्बन में किस तरीके से बताओगे, इस कार्बन में किस तरीके से बताओगे, तो उसको समझाने के लिए हमें क्या करना है, ये हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट यहाँ पे इंक्लूड करना है। ओके, चलो करते क्या, यहाँ पे 25% एस कैरेक्टर है, यहाँ पे 33%, यहाँ पे 30%। तो अगर मैं इसको कार्बन, चलो इसको मैं कार्बन 1 देता हूँ, इसको कार्बन 2 देता हूँ, इसको कार्बन 3 देता हूँ, ठीक है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर क्या होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर क्या होगा कार्बन 1 2 3 का, कार्बन 3 का, एज कार्बन 3 का एस कैरेक्टर मैक्सिमम है 50%, आधा आधा जा रहा है, एस आधा पी आधा, ये 3 भाग हो रहा है, ये 4 भाग हो रहा है, ठीक है। तो ये जो आधा है मतलब most, it has the maximum S character, तो इसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगा, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर कार्बन सी का ज़्यादा होगा, मतलब कार्बन सी, सॉरी या 3 third carbon, then second carbon, then first carbon, ये होगा हमारे फर्स्ट कार्बन, ठीक है। तो ये होगा हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर। तो हमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर ऑलरेडी मिल चुके हैं। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर से करना क्या है, है ना, ये क्वेश्चन है ना, मैं क्यों करवा रहा हूँ इस टाइप के एग्जाम्पल्स। देखो मैक्सिमम इंपॉर्टेंट है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाइब्रिडाइजेशन के बाद हमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर का पता चल गया, ये तीनों कार्बन में से ये कार्बन मैक्सिमम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, मतलब ये कार्बन, ये जो आजू बाजू का बॉन्ड्स रहेगा ना कार्बन के आजू बाजू, वो बॉन्ड को मैक्सिमम अट्रैक्ट करेगा। बॉन्ड मतलब बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उसको मैक्सिमम अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि ये मैक्सिमम इलेक्ट्रोनेगेटिव है बाकी सिस्टम से। देखो तीनों कार्बन एटम ही है, कार्बन को फ्लोरीन के साथ या कार्बन को ऑक्सीजन के साथ कंपेयर मत करो, कभी कार्बन जीत नहीं पाएगा। लेकिन अगर तीनों कार्बन है और डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशन के थ्रू उसका इस कैरेक्टर और हेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चेंज हो रहा है, तो उस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के कारण यहाँ पे क्या होगा, ये कार्बन एटम बाकी जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है उसको अपनी तरफ खींचेगा, हर तरह, हर, हर डायरेक्शन से खींचेगा ना अपनी तरफ। अगर खींचेगा तो ये जो बॉन्ड होंगे वो वीक हो जाएंगे, ये जो बॉन्ड होंगे वो वीक हो जाएंगे, मतलब ये सिस्टम एस को एज एस प्लस इजीली छोड़ सकता है। देखो ना Acidity Basicity का कॉन्सेप्ट कैसे लेके आता हूँ मैं, तो एस प्लस इजीली छोड़ सकता है। अगर इस में सिस्टम में इसका एस कैरेक्टर थोड़ा कम है, मतलब इस कार्बन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी थोड़ा कम है, मतलब ये जो एस होंगे थोड़ा कम, थोड़ा कम इसको अट्रैक्ट करेगा, मतलब इसका जो Acidity होगा एस प्लस इजीली सिस्टम को छोड़ नहीं पाएगा या फिर कम छोड़ेगा। इसमें क्या होगा, एस कैरेक्टर बहुत कम है, मतलब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत कम है इसका, तो खींचेगा ज़्यादा नहीं, अगर ज़्यादा नहीं खींचेगा तो एस प्लस इजीली नहीं निकलेगा। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, Acidity ऑर्डर डिटरमाइन कर सकते हैं, Acidity ऑर्डर। और वो क्या होगा, वो होगा, ये मान लो सिस्टम ए है, ये सिस्टम बी है और ये सिस्टम सी है। किसका हाइड्रोजन मोर एसिडिक है, सी का हाइड्रोजन मोर एसिडिक है, देन बी देन ए। आप समझ में आया क्यों मैं हाइब्रिडाइजेशन कंसेप्ट लेके आ, आता हूँ यहाँ पे और लेके आ रहा हूँ यहाँ पे। ये है रीज़न हाइब्रिडाइजेशन का कंसेप्ट लेके आने का।
Clear? Now it's done, क्योंकि इस तरीके के एग्जाम्पल, इस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, जैम में नियरली आते हैं, या फिर सेम कॉन्सेप्ट को यूज़ करना होता है। तो जहाँ पे भी triple one, double one, single one मिलेंगे, पहले क्या कॉन्सेप्ट लेके आना है, हाइब्रिडाइजेशन, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, उसके बाद जो भी समझाना है, जो भी करना है करना, ठीक है। तो आई होप ये Acidity Basicity का पूरा खेल जो था अभी तक समझ में आ गया होगा आपको। तो Acidity और Basicity का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो गया। तो ऑलरेडी वीडियो लंबा हो चुका है, तो चलो अगले वीडियो में मैं क्या करता हूँ, Acidity और Basicity का एग्जाम्पल्स समझाता हूँ, क्योंकि एक एक वीडियो में मैं थर्टी थर्टी एग्जाम्पल्स अगर लूँगा तो टाइम्स बहुत लगेगा, टाइम बहुत लगेगा। तो मैं क्या करूँगा, Acidity का एक वीडियो, Basicity का दूसरा वीडियो बना लूँगा, ठीक है। चलो फिर अगले वीडियो में मिलते हैं।